Welcome students, previous lecture में हमने class Gestropoda में टॉर्जन और शेल कॉइलिंग को डिस्कस किया था। आज हम देखेंगे locomotion. तो जितने भी गैस्ट्रोपोड्स हैं इनके पास फ्लैटेंड फुट प्रेजेंट होता है। अक्सर ये इनका फुट जो है वो सिलिएटेड होता है, यानी इसमें सीलिया प्रेजेंट्स होते हैं और ये कवर्ड होता है ग्लैंड सेल से, यानी ये इनका हेड रीजन है और ये जो है ये इनका फुट है। ये जो इनका रीजन है नीचे वाला ये फुट रीजन है और ये ऊपर वाला हेड रीजन है। सो, ये जो फुट है यहाँ पर क्या होते हैं, सीलिया प्रेजेंट होते हैं, यानी ये सिलिएटेड होता है, सीलिया प्रेजेंट होते हैं और यहाँ पर ग्लैंड सेल्स भी प्रेजेंट होते हैं। ये अपने इस फुट को यूज़ करते हैं रेंगने के लिए, सबस्ट्रेट के ऊपर रेंगने के लिए ये अपने फुट को यूज़ करते हैं। हमने इनकी करेक्टरिस्टिक्स में, इनकी इंट्रोडक्शन, Phylum Mollusca के इंट्रोडक्शन में देखा था कि कुछ जो इस मेंबर के स्पीशीज़ हैं वो स्मॉल हैं, कुछ क्या है लार्ज हैं। तो अब जो स्मॉल गैस्ट्रोपोड्स हैं वो अपने सीलिया को वो यूज़ करते हैं। हमने कहा कि फुट के ऊपर सीलिया प्रेजेंट्स होती हैं, तो ये अपने सीलिया को यूज़ करके तो अपनी बॉडी को धकेलते हैं, यानी ये मूव करते हैं अपने सीलिया की मदद से जो इनके फुट पे प्रेजेंट्स होते हैं। जबकि जो लार्ज गैस्ट्रोपोड्स हैं वो अपने मसल की कंट्रैक्शन से जो वेव पैदा होती है उस वेव की मदद से मूव करते हैं। यानी जो मसल्स जब कंट्रैक्ट करते हैं तो एक वेव पैदा होती है जो फुट के ऊपर से गुजरती है, सो उसकी कंट्रैक्शन से क्या करते हैं, ये मूव करते हैं। अब सम गैस्ट्रोपोड्स में क्या होता है कि इनका जो फुट है वो मॉडिफाइड होता है फॉर क्लिंगिंग एंड स्विमिंग, यानी लटकने और तैरने के लिए। नेक्स्ट है feeding एंड digestion. ये खाते क्या हैं? तो ये खाते हैं, ये स्क्रैप करते हैं एल्जी को, और बाज़ जो है यानी खुरेचते हैं, एल्जी को खुरेचते हैं। बाज़ जो है वो स्मॉल जो सबस्ट्रेट के साथ अटैच्ड ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनको खाते हैं। कुछ हैं जो हर्बीवोर्स हैं यानी लार्ज प्लांट्स को खाते हैं। कुछ इनके मेंबर्स स्कैवेंजर्स हैं यानी डेड एंड डिकेइंग ऑर्गेनिजम्स को खाते हैं। पैरासाइट्स हैं यानी होस्ट से क्या करते हैं, न्यूट्रेंट लेते हैं और बदले में होस्ट को नुकसान पहुंचाते हैं। कुछ जो है ये प्रीडेटर होते हैं यानी शिकार करते हैं। जो प्रीडेटरी स्नेल हैं इनका जो डाइजेस्टिव ट्रैक्ट है वो थोड़ा मॉडिफाइड होता है। कैसे होता है कि इनका जो इंटीरियर पोर्शन होता है यानी माउथ रीजन, जो इंटीरियर पोर्शन होता है डाइजेस्टिव ट्रैक्ट का वो मॉडिफाइड होता है। मॉडिफाई होकर एक स्ट्रक्चर बनाता है जिसे प्रोबोसिस कहा जाता है। प्रोबोसिस यानी सूंड, जिस तरह हाथी की एक लंबी सी सूंड होती है ना, इनके माउथ के बाद माउथ की जो एक्सटेंशन हुई होती है माउथ के आगे, तो सेम उस तरह इनके पास भी क्या होता है कि मॉडिफाइड स्ट्रक्चर होता है जिसे प्रोबोसिस कहा जाता है। इनका जो प्रोबोसिस है उसके पास रेड्यूला प्रेजेंट्स होते हैं। रेड्यूला हमने देखा था, रेड्यूला जो है ये स्ट्रक्चर है जो कि इनके टंग लाइक स्ट्रक्चर के ऊपर प्रेजेंट होता है। ज़बान की तरह के स्ट्रक्चर है उसके ऊपर ये रेड्यूला जो है प्रेजेंट होता है। रेड्यूला जो है इसके ऊपर टीथ प्रेजेंट होते हैं, कर्विंग टीथ प्रेजेंट होते हैं और यही इन रेड्यूला के टीथ को ही ये जो प्रीडेटरी स्नेल है यूज़ करते हैं शिकार करने के लिए, यानी एनिमल्स का गोश्त को, गोश्त होता है उसको स्क्रैप करने के लिए। नेक्स्ट है digestion. Digestion इनमें कैसे होती है? तो इनका जो डाइजेस्टिव ट्रैक्ट है वो सिलिएटेड होता है, यानी इनका जितना भी जो डाइजेस्टिव ट्रैक्ट है उसमें सीलिया प्रेजेंट्स होते हैं। अब जो digestion ऑफ फूड है और सारे हम रास्ते को देखें तो इनका जो फूड की digestion है स्टार्ट होती है buccal buccal mass buccal mass मुश्तमिल होता है माउथ, फेरिंग्स और सलाइवरी ग्लैंड। जब फूड जो है माउथ में एंटर हो जाती है, माउथ में एंटर होने के बाद क्या होते हैं, सलाइवरी ग्लैंड्स प्रेजेंट होते हैं। तो सलाइवरी ग्लैंड्स का काम होता है सलाइवा सिक्रीट करना, यानी म्यूकस। तो जब म्यूकस सिक्रीशन होगी म्यूकस की, तो खुराक जो है, जो फूड है वो म्यूकाइड म्यूकसी हो जाएगी, यानी म्यूकाइड मैस हम उसको कहेंगे। अब ये जो म्यूकाइड मैस है, अब ये जो म्यूकाइड मैस है, जो म्यूकस फूड है, हम इसको म्यूकाइड मास ही नहीं कहेंगे बल्कि हम इसको प्रोटोस्टाइल कहेंगे। अब ये जो म्यूकाइड सलाइवरी ग्लैंड ने म्यूकस सिक्रीट किया, इसको हमने म्यूकाइड मैस कहा। जो म्यूकस फूड है म्यूकाइड मास कहा, म्यूकाइड मास को नाम दिया जाता है प्रोटोस्टाइल का। अब ये जो प्रोटोस्टाइल है, नेक्स्ट हमने बात की कि इनका जो डाइजेस्टिव ट्रैक्ट है वो सिलिएटेड है। सो एसोफिगस से स्टमक, एसोफिगस की तरफ जाएगा, एसोफिगस से स्टमक की तरफ इस प्रोटोस्टाइल ने मूव करना है। सो अब ये जो ट्रैक्ट है ये क्या है, सिलिएटेड है, ये जो वे है। तो जो प्रोटोस्टाइल है जब एसोफिगस से स्टमक की तरफ मूव करेगा तो इस मूवमेंट के दौरान यहाँ पे सीलिया प्रेजेंट होते हैं इनके ट्रैक्ट में। तो सीलिया प्रेजेंट होने की वजह से फूड जो है वो मूव करेगी, रोटेट करेगी और रोटेट करती हुई स्टमक के पास पहुंच जाएगी। जब स्टमक के पास फूड पहुंचेगी, यानी प्रोटोस्टाइल जो जब स्टमक के पास पहुंच जाएगा तो यहाँ पर डाइवर्टिकुलर ग्लैंड्स प्रेजेंट होते हैं। इन ग्लैंड्स का काम होता है एंजाइम्स को और एसिड को सिक्रीट करना, एंजाइम की सिक्रीशन में। सो ये कि जो एंजाइम को सिक्रीट करेंगे, स्टमक में एसिड की सिक्रीशन होगी। तो जब सिक्रीशन होगी तो क्या होगा, प्रोटोस्टाइल जो है कि मुकम्मल तौर पर digestion हो जाएगी। जब digestion हो जाएगी तो फूड जो है वो मूव कर जाएगी इंटेस्टाइन में। यहाँ पर पैलेट्स बनेंगे, फेशियल पैलेट्स बनेंगे और उस वेस्ट को अब बॉडी से रेक्टम से क्या किया जाएगा, रिमूव कर दिया जाएगा।
अगर हम सिंपली बात करें तो सलाइवरी ग्लैंड माउथ से क्या किया जाता है, फूड को पकड़ा जाता है। फूड ले, अंदर ले जाने के, माउथ में लेके जाने के बाद सलाइवरी ग्लैंड जो है वो म्यूकस सिक्रीट करेंगे। अब म्यूकाइड जो मैस है उसको हम प्रोटोस्टाइल कहेंगे। प्रोटोस्टाइल जब एसोफिगस से गुजरती हुई स्टमक तक पहुंचेगी तो इस रास्ते में क्या होते हैं, सीलिया प्रेजेंट्स होते हैं और वो सीलिया जो है क्या करते हैं, फूड को रोटेट कर देते हैं, रोटेट करते हैं और फूड रोटेट होती हुई स्टमक में पहुंचेगी। यहाँ पर एंजाइम और एसिड की सिक्रेशन होगी और फूड जो है मुकम्मल तौर पर डाइजेस्टेड हो जाएगी। अब नेक्स्ट है अदर मेंटेनेंस फंक्शन। फर्स्ट है इनका respiratory system, यानी ये रिस्पायरेशन कैसे करते हैं। तो इनकी जो मेंटल कैविटी होती है वो इन्वॉल्व होती है इन गैशियस एक्सचेंज में। इनकी जो मेंटल कैविटी है उसका रोल है। अगर हम डायग्राम देखें, ये हमने प्रीवियस lecture में डिस्कस किया था, तो ये जो है ये इनकी मेंटल कैविटी है, ये इनकी मेंटल कैविटी है। और ये जो डायग्राम नज़र आ रही है रेड ब्लू कलर की, ये इनके गिल्स हैं। सो, इनकी जो मेंटल कैविटी है इसका रोल होता है गैस को एक्सचेंज में। हमने ये भी देखा था यहाँ से क्या होता है, क्लियर वाटर इनकी बॉडी में दाखिल होता है। सो मेंटल कैविटी का रोल है गैशियस एक्सचेंज में। फर्स्ट बात करते हैं प्रीमिटिव गैस्ट्रोपोड्स की। सो, जो प्रीमिटिव गैस्ट्रोपोड्स हैं उनके पास दो गिल्स प्रेजेंट थे, लेकिन जो मॉडर्न है उनके पास सिर्फ एक ही गिल्स प्रेजेंट है। क्यों एक गिल प्रेजेंट है? क्योंकि उनमें एक गिल जो है लॉस्ट है, क्योंकि इनमें क्या है, क्वाइलिंग हुई, फर्दर क्वाइलिंग होने की वजह से इनके एक गिल जो है वो लॉस्ट। हमने पीछे शेल में बात की थी, इन जो मॉडर्न में क्या है, कोनी स्पाइरल शेल होता है, इनमें क्वाइलिंग होती है जिसका स्पेस कम बचती है और स्पेस कम होने की वजह से इनका एक अब जो गिल है वो क्या है, लॉस्ट है। साइफन, साइफन क्या है? सम है, some gastropods have a rolled extension of mantle, it act as inhalant tube. बाज़ जो gastropods हैं उनमें क्या होता है, इनके मेंटल की एक्सटेंशन होती है जिसे साइफन कहा जाता है। Siphon is a tube like structure, यानी एक ट्यूब बनी हुई होती है जहाँ से पानी जो है वो मेंटल में दाखिल होता है। सो मेंटल की जो एक्सटेंशन है उसे साइफन कहा जाता है। साइफन जो एक ट्यूब है जहाँ से पानी मेंटल में दाखिल होता है। सो दैट्स वाई हम कह रहे हैं it act as a inhalant tube. जो बरोइंग स्पीशी होती हैं वो अपने साइफन को एक्सटेंड करती हैं सबस्ट्रेट में और वाटर को क्या करती हैं, मेंटल में लेकर जाती हैं। लैंड स्नेल जो हैं इनमें क्या होता है, गिल्स प्रेजेंट नहीं होते या क्या होते हैं, रिड्यूस होते हैं, यानी पल्मोनेट होते हैं। इनमें क्या होते हैं, लंग्स प्रेजेंट्स होते हैं। इन इनकी जो मेंटल होती है वो बड़ी वेस्कुलर होती है।
नेक्स्ट है circulatory system. तो जितने गैस्ट्रोपोड्स हैं इनका जो circulatory system है वो ओपन है, ओपन circulatory system है इनका, यानी जो ब्लड है वो एक वेसल होती है, लार्ज वेसल यानी आर्टरी, वहाँ से ब्लड जो है वो निकलता है और डायरेक्टली जो है वो टिश्यू स्पेसेस जिन्हें साइनस कहा जाता है वो डायरेक्टली बात करता है उनको, किसी वेसल्स के थ्रू नहीं जाता बल्कि डायरेक्टली जो है वो बात करता है टिश्यूज़ को। इनका जो ब्लड होता है वो मुश्तमिल होता है, फ्लूइड होता है या हीमोलैम्फ होता है। हीमोलैम्फ के पास हीमोसायनिन होता है, यानी इनका ब्लड जो है वो ब्लू कलर, वो ब्लू कलर का होता है, हीमोसायनिन। इनके ब्लड को हम हीमोसायनिन कहते हैं। सो मोलस्का के पास क्या होता है, हार्ट भी मौजूद होता है। इनका जो हार्ट है वो मुश्तमिल होता है एक वेंट्रिकल और दो यूट्सल्स पर। ज़्यादातर जो गैस्ट्रोपोड्स हैं उनमें सिर्फ एक ही यूट्सल मौजूद होता है, एक यूट्सल एब्सेंट होता है। क्यों? क्योंकि कॉइलिंग की वजह से। हम नेक्स्ट बात करते हैं इनके स्केल्टन की। तो इनका जो स्केल्टन है वो hydrolyic skelton हम उसको कहते हैं। तो ब्लड जो होता है इनका वो एक्ट करता है एज अ hydrolyic skelton. इनका जो ब्लड होता है टिश्यू स्पेसेस में वो सपोर्ट करता है इनकी बॉडी को। सो मोलस्का जो है contract muscle and use it hydraulic skeleton to extend body. तो मोलस्कन जो है ये अपने मसल्स को और hydrolyic skelton को यूज़ करते हैं अपने बॉडी के स्ट्रक्चर को एक्सटेंड करने के लिए। जिस तरह इनका जो हेड रीजन है, इनके हेड रीजन है वहाँ पर क्या होता है, टेंटिकल्स प्रेजेंट्स होते हैं। जैसे कि इनका हेड रीजन है तो ये जो क्या है, टेंटिकल है। तो इसके हेड रीजन में क्या होते हैं, टेंटिकल्स प्रेजेंट्स होते हैं। तो टेंटिकल्स में क्या होते हैं, रिट्रैक्टर मसल्स प्रेजेंट होते हैं। तो जब कोई बॉडी जो है इनके टेंटिकल्स को टच करती है तो ये फ़ौरन से विड्रा करते हैं। जिस तरह कछुआ जो है उसके टच किया जाए तो वो अपने जो हेड रीजन है फ़ौरन से उसको शेल के अंदर ले जाता है। सेम इस तरह जब इनके टेंटिकल्स को टच किया जाता है तो फ़ौरन से क्या करते हैं, विड्रा करते हैं, अंदर को खींच लेते हैं। लेकिन इन रिट्रैक्टिव मसल के अगेंस्ट यानी एंटागोनिस्टिक कोई भी मसल प्रेजेंट नहीं होता। सो क्या होता है कि ये जो मोलस्कन्स हैं ये अपने मसल्स को कंट्रैक्ट करते हैं और ब्लड को और ब्लड को रास्ता देते हैं कि ये टेंटिकल्स की तरफ मूव करके जाएं। सो ब्लड को ये रास्ता देंगे तो ब्लड जो है वो आहिस्ता आहिस्ता इनके टेंटिकल्स में पहुंचेगा। टेंटिकल्स में जब पहुंचेगा तो टेंटिकल्स खुद ब खुद ही आया जो है वो सीधे हो जाएंगे, अपनी पहली पोजीशन पर चले जाएंगे।